Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ एक mask. ये देखिए, ये बनाएंगे हम बेबी वूल से। बेबी वूल लिया है मैंने इसके लिए। ये ये इस तरह के टैग लगे हुए होते हैं इसमें, यहाँ बीच में। वर्धमान की बेबी सॉफ्ट वूल है ये। 25 ग्राम का गोला आता है ये ये आप ले सकते हैं। और इस mask में ये पूरा गोला भी नहीं लगेगा, आधे गोले में ही बनके तैयार हो जाएगा। और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बताऊंगी। जो हमारे बिगनर्स हैं, जो जैसे कि मैं आजकल कोर्स की वीडियो बना रही हूँ, आपने उल्टा सीधा बुनना तो सीख ही लिया होगा, तो वो भी इस mask को आराम से बना सकते हैं। Knitting tutor चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बहुत आसान तरीके से और बहुत जल्दी बनने वाला mask है ये। तो इसके सबसे पहले हम 19 फंदों से हम इसको शुरू करेंगे। 19 फंदे डालेंगे हम, 19 स्टिचेस लेंगे हम। देखिए, ये दो फंदे हमने डाल लिए, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। उन्नीस फंदे हमने ये डाल लिए। ये बना रहे हैं हम बड़ों के लिए। अगर हम थोड़े का जैसे कि चौदह पंद्रह साल के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें सत्रह फंदे या पंद्रह फंदों से भी शुरू कर सकते हैं। और छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप ग्यारह फंदों से भी इसको शुरू कर सकते हैं। मैंने इसको उन्नीस फंदों से शुरू किया है। तो सबसे पहले हम इन्हीं उन्नीस फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये पूरा mask हमें उल्टा उल्टा बुनना है। जो फंदे बढ़ाने हैं वो भी उसी में बढ़ाने हैं, जो घटाएंगे वो भी उल्टा उल्टा बुनते हुए ही हमें इसका पूरा घटाना और बढ़ाना करना है। तो सबसे पहले हम कोई भी बिना घटाए फंदा और कोई भी बढ़ाए बिना हम इसको छह सिलाई इसी तरीके से बुन लेंगे, उल्टा उल्टा बुनते हुए। दोनों साइड से हमें इसको उल्टा उल्टा बुनना है। इसके लिए बहुत ही सॉफ्ट वाली वूल आपको लेनी है।
और उसके बाद मैं अपने हर mask में कपड़ा लगाना बताती हूँ कि लास्ट में हमें इसमें कपड़ा लगा के कैसे यूज़ करना है, क्योंकि कई बार ऊन में थोड़े रुए होते हैं, इसमें बेबी वूल में तो रुआ होता ही नहीं है, लेकिन अगर होता है वूल में थोड़ा सा तो कपड़ा लगाने के बाद आपको बच्चों के लिए ख़ास तौर से आपको कपड़ा लगा कर ही इसमें यूज़ करना है। चाहे तो आप इसी की शेप में कपड़ा काट के और एक बार सुई से सिल दें तो वो परमानेंट उसी में हो जाएगा। और या तो आप हर बार चेंज करने के लिए बनाएंगे तो इसमें चेन चेन बनाएंगे हम, तो आप उसको बार बार चेंज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप उसको कपड़ा इसी की शेप में काट के और इसके ऊपर सिल दें। वो भी मैं अभी बाद में बताऊंगी जब ये mask पूरा हो जाएगा कि आपको किस तरीके से इसमें कपड़ा सिलना है। इस तरह से ये मैंने दो सिलाई कर ली, अभी हमें चार सिलाई इसी तरीके से और कर लेनी है। देखिए ये छह सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। ये एक दो तीन लाइन हमारी ये इधर आ गई और तीन लाइन हमारी इधर आ गई। अब हमें इसमें फंदे बढ़ाना शुरू करना है और फंदे हम इसके बिल्कुल बीच वाले फंदे पर बढ़ाएंगे, इसीलिए हम इनने इसमें ऑड नंबर में फंदे डालने हैं। नाइनटीन फंदे हमने रखे हैं तो अभी नाइन इधर कर लेंगे ये और नाइन इधर करेंगे और बीच वाला जो फंदा होगा इसमें हम फंदे बढ़ाएंगे। तो पहले हम नौ फंदे बुन लेते हैं शुरू में। बुनने हमें उल्टे उल्टे ही हैं, पहला फंदा हम बिना बुना लेंगे और बाकी फंदे हम बुनेंगे। ये हमारे दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ, नौ फंदे हमने ये बुन दिए। अब जो ये दसवां फंदा है, नौ फंदे ये बचेंगे हमारे। दसवें फंदे में देखिए हम एक फंदे के तीन फंदे बनाने हैं। वो हम कैसे बनाएंगे, एक बार बुनेंगे, निकालेंगे नहीं सिलाई में से, सिलाई के ऊपर धागा ले लेंगे। ये इस तरीके से एक फंदा हमारा ये बन जाएगा। एक बार फिर से इसी फंदे को बुन देंगे तो ये एक फंदे के हमारे तीन फंदे बन गए, दो फंदे यहाँ बढ़ गए, बाकी के नौ फंदे ऐसे ही बुन देंगे। अगली सिलाई में हमें कोई भी फंदा बढ़ाना नहीं है, पूरी सिलाई उल्टी बुन लेंगे और फिर यहाँ तक लाके और इसके बीच वाले फंदे पर फिर से फंदे बढ़ाएंगे। तो पहले हम ये वाली सिलाई पूरी उल्टी बुन लेते हैं। ये फंदे हमें यहाँ से थोड़ा सा ध्यान दे के बुनना है कि एक जगह जुड़े हुए हैं तो इनको अलग अलग करके इस तरह से एक एक बुनेंगे। देखिए ये हमने उधर वाली सिलाई पूरी करने के बाद अब अगली सिलाई हम यहाँ से शुरू करेंगे और इस सिलाई पे हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे।
ये नौ फंदे हमने पहली बार में नौ फंदे बुन के तब हमने यहाँ फंदा बढ़ाया था। ये वाले तीन फंदे हैं हमारे जो हमने एक के तीन किए थे, तो इसमें से भी हम एक फंदा बुनेंगे, यानी कि हम इस बार दस फंदे बुनेंगे। और जो हमारा ये बीच का फंदा दिख रहा है, ये इस तरह से अगर देख के आपको समझना आए तो आप हर बार फंदे गिनेंगे, या तो आप यहाँ कोई मार्कर लगा लें। यहाँ से ये वाले फंदे जो बीच का फंदा छोड़ के और ये वाले फंदे दोनों बराबर होने चाहिए और मिडिल फंदे पर ही हमें हर बार फंदे बढ़ाने हैं। एक बार बुनेंगे, एक बार सिलाई के ऊपर से लेंगे। ये मैं फिर से बढ़ाना बताती हूँ कि हम किस तरह से बढ़ा रहे हैं। ये बुना, इस वाली सिलाई में से धागा नहीं निकालेंगे, सिलाई के ऊपर से धागा लेंगे और इस फंदे को फिर से बुन देंगे। ये हमारे तीन फंदे बन गए। अब हमें एक से यही रिपीट करना है। इस सिलाई में हमें हर बार एक फंदे का तीन फंदा करना है और जो उधर से आएंगे वहाँ कोई भी फंदा बढ़ाएंगे नहीं, पूरी सिलाई हम उल्टी बुन लेंगे। ये हमें तब तक रिपीट करना है कि हमारे ये पूरे फंदे थर्टी नाइन हो जाएं। थर्टी नाइन फंदे तक हमें यही रिपीट करते जाना है। हर सिलाई, हर एक सीधी सिलाई में इसमें दो फंदे बढ़ जाएंगे, यानी एक फंदे का तीन फंदा करेंगे हम। तो इस तरह से हम इसको थर्टी नाइन फंदे होने तक बढ़ाते जाएंगे। ये अब हमारे थर्टी नाइन फंदे हो चुके हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, ये हो गए हमारे एक कम चालीस फंदे, यानी कि थर्टी नाइन फंदे। इस तरह से हमने एक एक का तीन तीन करते हुए ये, ये सारे में यहाँ से इस तरह से ये हमने बढ़ा लिए हैं। अगर आप ये छोटा बना रहे हैं, जैसे कि तीन साल चार साल के लिए आप बना रहे हैं, तो आप इसके ट्वेंटी फाइव फंदे भी रख सकते हैं। ट्वेंटी उससे थोड़ा बड़ा बना रहे हैं तो ट्वेंटी सेवन फंदे रख सकते हैं, या जैसे दस बारह साल के लिए अगर आप बना रहे हैं तो आप थर्टी वन फंदे रख सकते हैं। इस तरह से आप थोड़ा थोड़ा उसी हिसाब से आपको ये जाली बढ़ानी है। और यहाँ से भी आपको उसी से पंद्रह से लेके आप तेरह फंदे, पंद्रह फंदे या तो उन्नीस फंदे, सत्रह फंदे, जैसे उन्नीस तो मैंने इसमें रखे ही हैं, बड़ों के लिए हैं ये तो, लेकिन उसी हिसाब से आप कम कर सकते हैं फंदे। कुछ फंदे हमारे यहाँ कम हो जाएंगे और कुछ फंदे हमारे यहाँ जाली में कम हो जाएंगे। उतनी ही आपको ये जाल, ये बढ़ाने वाली जो सिलाइयाँ हैं उतनी ही करनी है, जहाँ तक हमें फंदे रखने हैं कि हमें कितने फंदे बढ़ाने हैं। अब इसके बाद हमें सिर्फ इसको उल्टा उल्टा बुनना है, कोई भी फंदा घटाना नहीं है, कोई भी बढ़ाना नहीं है। और ये हमें बुनना है कम से कम साढ़े तीन या चार इंच, जितना बड़ा आप बनाना चाहते हैं। अगर आप इसको आठ इंच का बनाना चाहते हैं तो आपको चार इंच रखना है, और अगर आप ये सात इंच का बनाना चाहते हैं तो आपको साढ़े तीन इंच तक इसको बुनना है।
इस तरह से ये देखिए, ये वाले तीन फंदे आ गए बीच के। यहाँ पर भी अब हम कोई फंदा बढ़ा नहीं रहे हैं, इसको पूरा इसी तरीके से बुन देंगे। ये सिलाई हम इसी तरह से कंप्लीट कर दी। ये एक सिलाई अभी हमने की है, हम यहाँ से ये नापेंगे। यहाँ से आपको नापना है ये। यहाँ तक अभी हमारा ये तीन इंच है, तीन इंच से भी एक सिलाई अभी कम है। ये देखिए, इसको हमें चार इंच या साढ़े तीन इंच तक बुनना है बिना कोई भी फंदा घटाए बढ़ाए। तो मैं इसको चार इंच तक बुनूँगी अभी। और चार इंच का बुनने के बाद ये देखिए, यहाँ से हमें ये समझिए कि एक इंच बुनना है। एक इंच बुनने के बाद ये पूरा हाफ पार्ट हमारा बन जाएगा। उसके बाद हम एक इंच और बुनेंगे और वहाँ से हम फिर फंदे घटाना शुरू करेंगे तीन इंच तक। तो इस तरीके से हमारा ये आठ इंच का बन जाएगा। जैसे कि हमारे तीन इंच हो गए ये फंदे बढ़ाने में और तीन ही इंच हमारा बनेगा फंदे घटाने में, और बाकी का पार्ट हमें बीच में बनाना है जो कि जिसमें कि हम कोई भी फंदा घटाएंगे बढ़ाएंगे नहीं है। तो हम ये दो से सवा दो इंच के बीच हमें इसे बीच का पार्ट बुनना है, कोई भी फंदा घटाए बढ़ाए बिना। इस तरह से हम दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये इतना पार्ट हमने इसमें ये बना लिया है बिना कोई भी फंदा घटाए बढ़ाए। तो ये हमारा यहाँ तक आएगा, यहाँ से हमने ये फंदे यहाँ तक बढ़े, ये यहाँ से हम इसको जोड़ेंगे, ये हमारा हाफ पार्ट हो जाएगा इतना। और ये वाला अब हम यहाँ से घटाना शुरू करेंगे तो ये यहाँ से इस तरह से आ जाएगा। ये हमारा हाफ पार्ट है। देखिए अच्छा काफ़ी बड़ा बन के तैयार हुआ है ये। इसको हम नापेंगे जहाँ से हमने ये घटाना बंद किया फंदे, यहाँ से हमारा कितना हो गया ये करीब, ये देखिए आप ढाई इंच के करीब हो गया ये। और लाइन अगर हम इसकी गिने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह लाइन हमारी ये हो गई। इस तरह से ये बनके तैयार हो गया। अब हमें यहाँ से जिस तरह से हमने यहाँ से यहाँ तक ये बढ़ाए थे फंदे, उसी तरह हमें ये घटाने हैं। तो अभी हमें यहाँ सेवनटीन फंदे बुनने हैं। दो तीन चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह फंदे हमारे इधर हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अभी हमें ये अट्ठारह फंदे के बढ़ाने हैं, यानी कि ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, अठारह फंदे हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, अठारह फंदे इधर हो गए। अठारह अठारह करेंगे हम ये, तो बीच में हमें ये तीन फंदों का एक फंदा करना है जो बीच में रह गए। इस तरह से बाकी फंदे हम ऐसे ही बुन लेंगे और दूसरी सिलाई भी हम उधर से पूरी कर लेंगे। अगली बार में हमें सत्रह फंदे बुनने हैं। जैसे कि अब के हमने यहाँ अट्ठारह बुने, अगली बार हमें सत्रह बुन के फिर तीन फंदों का एक फंदा करना है, उसके बाद सोलह बुन के फिर तीन फंदों का एक फंदा करना है। इसी तरह से हम बुनते जाएंगे। पहले मैं ये सिलाई कंप्लीट करके और इसके अगली सिलाई भी कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए, ये सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। अट्ठारह फंदे हमने यहाँ बुने थे, अब की बार हम सत्रह फंदे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह फंदे हम बुनेंगे ये। ये देखिए, यहाँ से हमें ये देख, देख सकते हैं हम, यहाँ पर हमने ये तीन फंदे का एक फंदा किया था ये वाले फंदे के ऊपर। तो अब इसका एक इधर का लेंगे, एक इधर का लेंगे और यहाँ पर भी तीन फंदों का एक फंदा करना है। बस यही रिपीट करते जाना है हमें। हर एक सिलाई में हमें ये तीन फंदे का एक फंदा करना है और अगली सिलाई हमें ऐसे ही बुननी है। जैसे कि हमने यहाँ बुना, एक सिलाई में फंदे बढ़ाए और दूसरी सिलाई ऐसे ही की बिना फंदे बढ़ाए। इसी तरह से हमें यहाँ करना है, एक सिलाई में फंदे घटाना है और अगली सिलाई बिना घटाए करना है। और ये हमें तब तक रिपीट करना है जब तक हमारे उन्नीस फंदे रह जाएं, क्योंकि हमने इसे उन्नीस से शुरू किया था तो हम इसे उन्नीस पर ही ख़त्म करेंगे। ये देखिए, ये इसमें हमें इस तरह से घटाते हुए ये कंप्लीट कर लिए और यहाँ तक हमारे ये फंदे घटे और उसके बाद हमने छः सिलाई बुनी। जैसे कि हमने यहाँ शुरू में बुनी थी छः सिलाई बिना कोई भी फंदा घटाए बढ़ाए हुए, इसी तरह से मैंने छः सिलाई यहाँ पर बना ली हैं। फंदे हमारे यहाँ तक घट गए, उसके बाद छः सिलाई मैंने ये बिना कोई भी फंदा घटाए हुए बना ली हैं। अब हम ये फंदे करेंगे बंद और उसके बाद हम इसकी यहाँ से तनी बुनेंगे। वो चाहें तो आप क्रोशिया से भी बुन सकते हैं, चाहें तो आप सिलाइयों से बुन सकते हैं। अभी तक मैंने जितने भी mask बताए हैं उसमें मैंने क्रोशिया से बुनना बताया है कि हम क्रोशिया से इसकी तनी किस तरीके से बुन सकते हैं।
लेकिन अगर आपको क्रोशिया चलाना नहीं आता है या आपके पास क्रोशिया नहीं है, तब आप सलाइयों से भी इसको बुन सकते हैं। आज मैं आपको इसको सलाइयों से बुनना बताऊंगी। इस तरह से हम ये सारे फंदे बंद कर देंगे, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखेंगे। ये देखिए एक बराबर बिल्कुल आएंगे। और यहाँ से हमारे ये तीन फंदे रह गए हैं। तीन फंदे हम जिस तरह से हम नीचे से बुनते हुए आ रहे हैं उल्टे उल्टे में, ये तीन फंदे हम उसी तरह से उल्टे उल्टे बुनते जाएंगे। और जितनी भी हमें ये इसकी तनी बनानी है जो हमारी कान पर आएगी वो आप इस तरीके से बुन सकते हैं। इसमें यहाँ से हम फंदे उठा लेंगे, तीन फंदे हम यहाँ से उठा के और तब इसको बुनना शुरू करेंगे और यहाँ लाके हम सिल देंगे। चाहे तो आप सुई से सिल दें, चाहे तो आप ये फंदे जब हम बंद करेंगे तब साथ में मिला के बंद कर देंगे। देखिए इस तरीके से हमें ये तीन फंदे, अगर आपको ये पट्टी चौड़ी रखनी है तो आप चार फंदे की भी कर सकते हैं, या इसको आई कॉर्ड पट्टी जैसे हम बनाते हैं उस तरीके से भी आप इसको बना सकते हैं, जैसे भी आप इसमें कंफर्टेबल हो। और अगर जल्दी से बनानी है तो आप ये क्रोशिया से बनाएं, क्रोशिया से बहुत जल्दी से बन जाएगी। ऐसे हम ये यहाँ तक घुमाने के लिए इसकी पट्टी बना देंगे। ये देखिए ये तीन फंदों को ही हमने उल्टा उल्टा बुनते हुए ये इतनी बना ली है। ये आप थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से। ये करीब साढ़े तीन इंच के करीब आई है। ये तीन इंच या साढ़े तीन इंच हमें ये बनानी है। अब हम इसको यहाँ पर मिला के बंद कर देंगे। इस तरह से यहाँ से एक फंदा उठा लेंगे हम और ये यहाँ दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। फिर इसके अगला फंदा यहाँ से उठा लेंगे, यहाँ तीन का एक करेंगे, फिर इसके अगला एक फंदा और यहाँ उठा लेंगे और फिर यहाँ पर तीन फंदे का एक फंदा कर देंगे। अब हमारा ये जुड़ गया, इसको हमें सिलाई की भी ज़रूरत नहीं है।
देखिए, ये बिल्कुल एकदम सफाई के साथ ये बन के तैयार हो गई है। अब हम ये धागा थोड़ा सा पीछे लेते हुए, चाहे तो आप इसको सिलाई से ही ले लें या क्रोशिया से, थोड़ा सा पीछे की तरफ लेके इसको और इसको काट काट देंगे हम। ये देखिए, ये हमने एक गोला लिया था, इसमें से अभी इतना ये धागा बाकी है, इसमें कम से कम एक तो और बन ही जाएगा, या तो छोटे छोटा बन जाएगा। वैसे तो काफ़ी लग रहा है, ये बड़ा भी बन जाएगा इसमें। बहुत ही कम ऊन में ये बारह तेरह ग्राम ऊन यानी पच्चीस ग्राम का ये गोला होता है। आधे गोले में हमारा ये बन के तैयार हो गया। देखिए, और काफ़ी बड़ा सा ये बना है। इस तरह से ये कि यहाँ से आप इसे फोल्ड करके देखेंगे तो इसकी शेप इस तरीके की आई है और बहुत ही कंफर्टेबल रहेगा ये बनाने में। अब इसमें हमें कपड़ा लगाना अगर हो तो यहाँ से यहाँ तक हम एक डोरी बना देंगे, चाहे तो हम हाथ से बना के लगा दें, चाहे तो हम क्रोशिया से बना के लगा दें। और अगर वो भी नहीं लगानी है तो आप इस तरीके से एक कपड़ा लेंगे, यहाँ रखेंगे और इसकी शेप के बराबर या तो आप इसकी कटिंग कर देंगे, जैसे कि मेरे पास अभी ये वाला कपड़ा है तो हम इस तरीके से इसके अंदर से जितना जिस तरह का ढाल इसका यहाँ आया है ये वैसे ही यहाँ से कपड़ा लेंगे और ये इस तरह से मोड़ेंगे। यहाँ से मोड़ते हुए हम इसकी सुई से सिलाई करेंगे। यहाँ से ये वाला भी मोड़ देंगे। यहाँ से मोड़ते हुए इस तरीके से आप चारों तरफ एक सिलाई कर देंगे इसकी सुई से, ताकि ये इसमें फिक्स हो जाए। अब आप चाहें तो इसको फिक्स वाला बना लें तो आप इस तरह से सिलाई लगा दें। छोटे बच्चों के लिए कॉटन का कपड़ा ज़रूर लगाएं आप, और ये कपड़ा कॉटन का ही होना चाहिए, सॉफ्ट वाला, वरना तो अगर कोई मोटा कपड़ा लेंगे आप तो भी वो चुभेगा। कॉटन का कपड़ा लेंगे सॉफ्ट वाला तो वो नहीं चुभेगा। इस तरह से आप इसमें कपड़ा लगा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.